जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। तो दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों को आपने थंबनेल देखा होगा कि इनको तो मजा आ जाएगा, तो किनको मजा आ जाएगा, प्लस पंद्रह, प्लस बीस, प्लस पच्चीस और प्लस तीस, तो किनके नंबर बढ़ने वाले हैं किनके नहीं। नॉर्मलाइजेशन की जो चिड़िया है वो किसके ऊपर जाके बैठने वाली है, किसके ऊपर मेहरबानी करने वाली है और किसके ऊपर नहीं, इसके बारे में ये वीडियो है। साथ ही एक चीज और बता दूं लाड लो कि SSC GD की जो फिजिकल आपके जनवरी माह से स्टार्ट होने के पूरे पूरे चांसेस है, तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, नहीं तो फरवरी में हंड्रेड परसेंट आपके फिजिकल शुरू हो जाएंगे। अगर आप घर पर नहीं कर सकते आप हमारे अकेडमी आ सकते हैं, COMMANDO ACADEMY Kuchaman City. नीचे आपको नंबर दिया हुआ है nine five triple eight one zero six zero eight, nine five two one zero six double one double zero. इस पर कॉल करके आप हमारे अकेडमी आ सकते हैं। लड़कों और लड़कियों के लिए दोनों के लिए सेम फीस है फिजिकल की। फर्स्ट मंथ दस हज़ार रुपये, उसके बाद में छः हज़ार रुपये। अगर आप पेपर की या संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे गारंटी बैच में आ सकते हैं, डेढ़ साल का जो गारंटी बैच है उसमें। अब मैं आपको बताता हूँ लाडलो कि किन के नंबर बढ़ेंगे और किन के नहीं। देखिए SSC GD में उन बच्चों के नंबर बहुत अच्छे बढ़ेंगे इस बार नॉर्मलाइजेशन से, जिनके जैसे किसी बच्चे ने मान लो कि साठ क्वेश्चन अटेंड किए, उसमें से तिरपन या चौपन सही है या पचपन सही है या उसके बावन सही है, यानी उसने अटेंड कितने किए साठ, और इतना अच्छा, यानी उसका रेशियो अगर अच्छा है अटेंडिंग में तो उसको नंबर अच्छे नॉर्मलाइजेशन में अच्छे बढ़ेंगे। प्लस अगर मान लो उसकी शिफ्ट हार्ड रही तो उसके बीस नंबर तक भी बढ़ सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है, मान लीजिए किसी बच्चे ने साठ क्वेश्चन अटेंड किए, उसमें से उसके साठ के साठ सही है, तो इस बच्चे को तो कोई रोक ही नहीं सकता, इसका तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन है। क्यों? क्योंकि इसको नॉर्मलाइजेशन का इतना तगड़ा फायदा होगा जिसकी हद ना, क्योंकि इसकी बाकी शिफ्ट में बाकी बच्चों के जितने नंबर बढ़ेंगे उससे कई ज्यादा इसके नंबर बढ़ेंगे, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है। तो जितना परसेंट एक्यूरेसी अच्छी होगी वो डिपेंड करेगी, साथ ही आपकी पेपर का जो पैटर्न है यानी कितना हार्ड रहा वो दोनों डिसाइड करेंगे इस बार, क्योंकि एक बटा चार की माइनस मार्किंग है। मान लीजिए किसी बच्चे ने सौ क्वेश्चन अटेंड किए, उसमें से साठ सही और चालीस गलत किए हैं, तो दस नंबर कम होके उसके कितने आ गए, पचास नंबर आ गए। अगर उसके पचास नंबर आ गए, दस नंबर अटेंड करके अगर उसके पचास नंबर आए हैं, तो ये नहीं कि उसकी एक्यूरेसी बिल्कुल खराब हो गई क्योंकि उसने चालीस गलत कर दिए हैं, इसलिए इसको नॉर्मलाइजेशन का ज्यादा फायदा नहीं होगा, ज्यादा फायदा एक्यूरेसी से भी डिपेंड करेगा इस बार। ठीक है, तो जिन बच्चों को उनको बहुत फायदा होगा, जिनकी मतलब अटेंड किए हैं उनमें सही का आंकड़ा बहुत ज्यादा, उनको बहुत फायदा होगा। तो उम्मीद करते हैं आपका भी ऐसा गया हो। बाकी आप अपना नंबर कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि देखें कितने के नंबर आते हैं आपके। जय हिंद, जय भारत।